और मैं जहाँ तक रिपोर्ट मिल रही है, सोशल मीडिया पे भी मिल रहा है, देश के भी बहुत हिस्सों में अभी अफरा तफरी का माहौल है और उसकी वजह यह है कि केंद्र सरकार द्वारा कोटा बढ़ाए जाने के बावजूद कई राज्य ऑक्सीजन पर कंट्रोल करके बैठने की कोशिश कर रहे हैं। दिल्ली के कई सारे अस्पतालों में इस वक्त ऑक्सीजन का संकट है। दिल्ली के कई अस्पतालों में ऑक्सीजन पूरी तरह से ख़त्म हो गई है और वहाँ पेशेंट्स को उनके पास अब वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास में अब चारा नहीं बचा है कि हम पेशेंट्स को अंदर रखें या उनके अटेंडेंट को कहें कि लेके चले जाएं किसी दूसरे अस्पताल में, लेकिन दूसरे अस्पताल में भी कहाँ लेके जाएंगे, वहाँ भी ऑक्सीजन का संकट है। मुझे भी लगातार कई अस्पताल सुबह से एसएमएस भेज रहे हैं, व्हाट्सएप भेज रहे हैं, ईमेल्स भेज रहे हैं। सरोज अस्पताल है, राठी अस्पताल है, शांति मुकुंद अस्पताल है, तीर्थराम अस्पताल है, यूके हॉस्पिटल है, जीवन हॉस्पिटल है, इन सब का कहना है कि हमारे यहाँ पे ऑक्सीजन खत्म हो गई है। हम जैसे तैसे उनको कुछ सिलेंडर कहीं से दूसरे उससे रीअरेंज करके, थोड़ा सा किसी का स्टॉक ज़्यादा है उससे करके कराने की कोशिश कर रहे हैं, वो हमने कराया है। लेकिन इंटरनल अरेंजमेंट तो सिर्फ और सिर्फ बहुत मेकशिफ्ट अरेंजमेंट दो तीन घंटे के लिए हो सकता है, उससे ज़्यादा हो नहीं सकता। दिल्ली के सरकारी अस्पताल और बड़े प्राइवेट अस्पताल हैं, उसमें भी ऑक्सीजन अगेन कहीं चार घंटे की है, कहीं ढाई घंटे की है, कहीं अठारह से बीस घंटे की है, कहीं किसी में चौबीस घंटे या ग्यारह घंटे की है, बाकी सब में तो चार छः घंटे, दस घंटे, आठ दस घंटे की ऑक्सीजन बची हुई है। सवाल यह है कि जब कल बहुत अच्छे से केंद्र सरकार ने अलोकेशन बढ़ा दिया दिल्ली का, बाकी राज्यों के भी अलोकेशन तय कर दिए, और जब देश में यही नियम लागू है कि केंद्र सरकार तय करेगी कि किस राज्य को कितनी ऑक्सीजन मिलनी है, तो फिर कुछ राज्य, और मैं नाम लेके स्पेसिफिक बोलूं तो हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सरकारें इस तरह का व्यवहार क्यों कर रही हैं जैसे कि हरियाणा और दिल्ली और उत्तर प्रदेश का आपस में झगड़ा है। ये समय, जैसा मुख्यमंत्री जी ने भी कहा, आपस में झगड़ने का नहीं है, पूरे देश को इकट्ठे होकर लड़ने का है। अब हरियाणा, परसों जब मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उस वक्त ये था कि उत्तर प्रदेश में मोदी नगर में उत्तर प्रदेश पुलिस और उत्तर प्रदेश के अधिकारियों ने वहां से डिलीवरी नहीं आने दी। कल उत्तर प्रदेश से सुचारू सिस्टम चला तो हरियाणा के अधिकारी वहां के प्लांट्स में जाके बैठ गए, उन्होंने वहां से नहीं जाने दी। हरियाणा के पानीपत के ऑक्सीजन के प्लांट से, जो एयर लिक्विड का प्लांट है, वहां से रात को तीन बजे तक ऑक्सीजन नहीं निकलने दी दिल्ली की, बारह बजे तक, और जब जाके बारह बजे वो अधिकारी हटे उसके बाद में निकली है। अगर केंद्र सरकार द्वारा कल बढ़ाए गए कोटे को छोड़ भी दें तो कल तक तीन सौ अठहत्तर मीट्रिक टन दिल्ली सरकार का कोटा था। इस तीन सौ अठहत्तर मीट्रिक टन में से उत्तर प्रदेश और हरियाणा के अधिकारियों के और वहां की पुलिस की दादागिरी की वजह से केवल 177 मीट्रिक टन ही कल उठ पाया, 177 मीट्रिक टन उठ पाया, जो कि 378 मीट्रिक टन उठना चाहिए था, क्योंकि जहाँ से उठना था, जहाँ से ऑक्सीजन उठनी थी, वहाँ पे पुलिस और वहाँ के अधिकारी आके बैठ गए, वहाँ के सीनियर अधिकारी आके बैठ कर उन्होंने वहाँ दिल्ली के लिए ट्रक को एंटर ही नहीं करने दिया। आज भी यही स्थिति बनी हुई है हरियाणा और उत्तर प्रदेश दोनों में। आज जो दिल्ली में चारों तरफ से ऑक्सीजन की त्राही त्राही मच रही है, उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश दोनों में ऑक्सीजन को लेकर जंगल राज मचा रखा है। वहाँ की सरकारें, वहाँ के अधिकारी, वहाँ की पुलिस वहाँ के ऑक्सीजन प्लांट से दिल्ली के लिए ऑक्सीजन निकलने नहीं दे रही है। हमारे अधिकारियों ने वहाँ के सीनियर अधिकारियों से बात की है, भारत सरकार के इंटरवेंशन में भी हमने बात करने की कोशिश की है, लेकिन वहाँ ज़मीन पे स्थिति नहीं बदल रही है। हमारे टैंकर्स बाहर खड़े हुए हैं, उनको अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है। केवल हरियाणा के प्लांट में हरियाणा के टैंकर्स को अंदर जाने दिया जा रहा है। मेरी केंद्र सरकार से हाथ जोड़ के गुजारिश है कि इस समय जिस दरिया दिली से और जो बहुत व्यवहारिक समझ के साथ में आपने दिल्ली का कोटा बढ़ाया था हमारी रिक्वेस्ट पे, उतने कोटे की ऑक्सीजन हमको मिल सके, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसमें भी इंटरवीन करें कि हरियाणा या उत्तर प्रदेश की जो सरकारें या वहाँ की जो पुलिस है, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव अधिकारी हैं जो ट्रक्स को नहीं घुसने दे रहे हैं, इसमें भी आपको इंटरवीन करना पड़ेगा, उसके बिना हो नहीं पाएगा। नहीं तो इस वक्त जो त्राही त्राही दिल्ली के अस्पतालों में मची हुई है, थोड़ी देर में या कुछ समय बाद उसमें लोगों को बचाना मुश्किल हो जाएगा हॉस्पिटल्स के लिए भी। हॉस्पिटल्स भी कहाँ तक मेकशिफ्ट अरेंजमेंट से काम चलाएंगे या सरकार भी आपस में मेकशिफ्ट अरेंजमेंट करके कहाँ से काम चलाएगी अगर हरियाणा और उत्तर प्रदेश के प्लांट से ऑक्सीजन उठने ही नहीं दी जाएगी। तो ये मेरा रिक्वेस्ट है कुल मिला के आपसे। अब क्योंकि पुलिस वहाँ की इस्तेमाल हो रही है दूसरे दिल्ली को ऑक्सीजन रोकने में, तो केंद्र सरकार से मेरा रिक्वेस्ट है कि भले ही आपको पैरामिलिट्री फोर्सेस लगानी पड़े, भले ही आपको ऑक्सीजन टैंकर के साथ में पैरामिलिट्री फोर्सेस लगा के उन प्लांट्स में ऑक्सीजन भरवानी पड़े, लेकिन ये आपको इंटरवीन करना पड़ेगा, वरना बहुत मुश्किल हो जाएगा संभालना। और ऑक्सीजन को लेके जो जंगल राज पिछले तीन दिन से चल रहा है वो और आगे बढ़ेगा और स्थिति बहुत भयानक हो सकती है। Thank you.
शरेंद्र सर मैं कहा था आपको।